हेलो दोस्तों, आप लोगों का हमारे चैनल में स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं ajwain ke paraathe, hari ajwain के बहुत ही टेस्टी बनने वाले हैं दोस्तों। तो ये हमने ले लिया गेहूँ का आटा और इसमें डालने हैं थोड़ी सी अजवाइन दोस्तों, और ये बहुत ही टेस्टी और हेल्दी बनने वाले हैं पराठे। और ये पेट के लिए हमारे बहुत अच्छे बनेंगे, क्योंकि पराठे तो सभी को पसंद होते हैं दोस्तों। ये डाल रहे हैं थोड़ा सा जीरा। पूरा वीडियो में बने रहें, अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर करना दोस्तों। थोड़ा सा हम इसमें रिफाइंड डाल रहे हैं, दो चम्मच छोटे चम्मच से हम डालेंगे इसमें। तो ये बहुत ही टेस्टी और हेल्दी बनने वाले हैं। ये थोड़ी सी हींग डाल रहे हैं दोस्तों, ये ज़रूरी है, थोड़ा सा बहुत ही अच्छी होती है हमारे सेहत के लिए। तो ये हम डाल रहे हैं इसमें अब थोड़ी सी हल्दी पाउडर। आप पूरा मतलब चटनी और इसके साथ बनाएंगे हम khatti meethi chatni, बहुत ही टेस्टी लगती है दोस्तों। ये थोड़ी सी लाल मिर्च डाल रहे हैं दोस्तों हम, आप नहीं पसंद करते हैं तो मत डालिएगा दोस्तों। ये हमारी मेथी है, जो ठंडियों में मेथी आती है तो उसको हमारी मम्मी सुखा के रख लेती हैं और इसको हम गर्मियों में यूज करते हैं जब हमें हरी मेथी नहीं मिलती है दोस्तों। ये हमारा अजवाइन का पेड़ है, ये पौधा मतलब गमले में लग जाता है दोस्तों, और इसमें अजवाइन नहीं होती, सिर्फ पत्ते होते हैं और बहुत ही अच्छी खुशबू होती है। इतना टेस्ट अच्छा लगता है इसका कि मैं क्या बताऊं दोस्तों। इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ी सी हरी धनिया डाल दिया है और इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे दोस्तों। और ये अजवाइन है, जो हरी अजवाइन हमने दिखाई है आपको, ये अजवाइन के पत्ते हैं, बहुत ही टेस्टी और इतनी अच्छी खुशबू आती है इसकी कि मैं क्या बताऊं दोस्तों। अब इसको हम अच्छे से गूंद के थोड़ी देर रख लेते हैं। ये अच्छे से, बहुत अच्छे से मतलब गूंदना है इसको, और पाँच मिनट के लिए रख देंगे आटा तो फूल जाता है आटा, तो हमारे पराठे बहुत सॉफ्ट बनते हैं दोस्तों। ये आटा हमारा गूंद चुका है और तब तक हम कर लेते हैं चटनी की तैयारी। ये हमने पानी बॉईल करने के लिए रख दिया है दोस्तों, थोड़ा सा गर्म हो गया है। इसमें हम टमाटर डाल देंगे, जितने टमाटर आपको चाहिए दोस्तों उतने टमाटर डाल दीजिए, जितनी ज़्यादा चटनी आपको बनानी है। तो ये हमारे टमाटर बॉयल हो चुके हैं। अब इसके हम सारा छिलका उतार देंगे और इसका छिलका निकालने के बाद इसको आप मिक्सर में चाहो तो पीस सकते हो, मैं मिक्सर में नहीं पीस रही हूँ दोस्तों, ऐसे ही मिक्स करूंगी इसको अच्छे से। और ये रख दिया हमने कढ़ाई दोस्तों। अब इसमें हम डालेंगे राई थोड़ी सी, इसको चटक जाने देते हैं और डालेंगे इसमें थोड़ा सा जीरा। तो ये हमारा चटनी खट्टी मीठी बनने वाली है और बहुत ही टेस्टी है। चार पांच कलियां मैंने लहसुन की डाल दी है कुटा हुआ। और अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा प्याज, इसको भी ब्राउन करने तक पकाना है हमें दोस्तों। तो बहुत ही टेस्टी चटनी बनने वाली दोस्तों, आप ज़रूर ट्राई करना एक बार। ये हमारे साथ में पराठे में बना रही हूँ, फटाफट काम हो जाता है, साथ में ही कर रही हूँ दोनों काम।
ये देखिए पराठे, मैं तिकोना पराठे बना रही हूँ। आप चाहो तो चार कोने के जैसे मर्ज़ी मतलब सेप दे सकते हो इसको। तो और बहुत ही सॉफ्ट एकदम मुलायम पराठे बनने वाले, खाने वाले थकते नहीं है, खाते खाते पाँच छह पराठे इकट्ठे खाएँगे, आप बनाते बनाते थक जाओगे। बहुत ही टेस्टी पराठे बनते हैं ये। तो ये देखिए हमारे पराठे बनने लगे हैं दोस्तों, और साथ में चटनी तैयार हो रही है। और इसमें हम डाल दिए थोड़ी सी हरी मिर्च, इसको भी थोड़ी देर प्याज के साथ पका लेंगे। और पराठे तो बन ही रहे हैं साथ में, और गर्मा गर्म परोसिए दोस्तों टमाटर की चटनी के साथ पराठों को, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो हमारे पराठे भी तैयार हो रहे हैं और साथ में चटनी भी तैयार हो रही है। फटाफट काम हो रहा है दोस्तों, ऐसे ही करना पड़ता है जल्दी। रसोई में तो फटाफट ही काम करना है, नहीं तो लेट हो जाता है दोस्तों बहुत। और ये मैं डाली हूँ थोड़ा सा इसमें लाल मिर्च, आप नहीं खाते हो तो लाल मिर्च अवॉइड कर सकते हो। ये थोड़ी सी हरी डाल रही हूँ इसमें हल्दी पाउडर। और ये टमाटर जो मैंने रखा है मैश करके, इसको भी अच्छे से गला लेंगे दोस्तों। ये पराठे बन रहे हैं गर्मा गर्म और चटनी के साथ इतने टेस्टी लगते हैं दोस्तों कि आप ज़रूर ट्राई करना एक बार और कमेंट करना कि आप लोगों को कैसा लगा दोस्तों। ये टमाटर हमारे गल गए हैं अच्छे से और इसमें हम डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक दोस्तों। नमक अपने हिसाब से आप स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। और अब इसमें हम थोड़ा सा डालेंगे दोस्तों गुड़, देसी गुड़ है हमारा, ये घर का गुड़ है, बहुत ही टेस्टी लगता है दोस्तों खाने में मुझे। मैं ये गुड़ बहुत पसंद करती हूँ दोस्तों, हमारे घर में ये गुड़ बनता है। ये जल्दी से गुड़ मिलता नहीं है और हर जगह, ये सिर्फ हमारे यूपी में ये गुड़ मिलता है दोस्तों। इसमें हम डाल दिए हैं थोड़ी सी धनिया हरी और ये हमारे पराठे बन के रेडी हैं दोस्तों। अच्छा लगे तो लाइक।